ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer KM सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आ, कल 29 January को वीनस यानी शुक्र ग्रह जो है राशि परिवर्तन करने जा रहा है, तो हम ये देखेंगे कि किन किन राशियों पर इसका अच्छा प्रभाव होगा, किन किन राशियों पर इसका बुरा प्रभाव होने जा रहा है। तो हम स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, जो मेरा prediction होता है वो लगन के बेस्ड पर होता है, ना कि राशि के बेस्ड पर होता है। आप इसको चंद्र राशि के अकॉर्डिंग नहीं देखा कीजिए। मेरे सारे प्रोडक्शंस जो होते हैं that is based on लगन ओनली। तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं मेष लगन में, तो मेष लगन की कुंडली में अगर आप देखिएगा तो एक नंबर यहाँ पर है, दो नंबर यहाँ पर लिखेंगे, फिर तीन चार पाँच छः सात, केवल मैं इंपॉर्टेंट नंबर्स लिख रहा हूँ, सारे नंबर्स नहीं लिख रहा हूँ। आठ नौ दस ग्यारह बारह, ऐसे सारे नंबर्स हो गए। तो अगर मैं मेष लगन में देखता हूं तो अभी शुक्र का जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है वो अभी वृश्चिक राशि में था शुक्र, अब वो धनु राशि में जा रहा है। तो धनु राशि मतलब नौ नंबर की राशि, आठ नौ, इसका मतलब यहां पर है। तो अभी जो शुक्र का जो ट्रांजिशन हो रहा है वो यहां से स्टार्ट होकर ये ट्रांजिट करेगा इस वाले स्थान पे। तो इसका क्या इफेक्ट पड़ेगा मेष लगन वाले जातकों के लिए? तो देखिए, सबसे पहले चीज है, शुक्र जो था एक तो धन का मालिक है, एक परिवार कुटुंब वाड़ी का मालिक है और एक पत्नी का मालिक था। तो इस समय जो मेष लगन वाले जातक थे उन, और कहां पर बैठा था शुक्र? अभी अष्टम स्थान पे जाके बैठा था। अष्टम स्थान पे कोई भी प्लेनेट शुभ फल नहीं देता है। शुभ फल तभी मिलता है जब कोई विपरीत राजयोग बनता है या कोई पापी ग्रह आ जाता है तो मिलता है। और हम लोग जानते हैं कि नैसर्गिक रूप से शुक्र जो है एक शुभ ग्रह माना जाता है। तो इसकी इसको अगर मैं देखूं तो अभी तक जो चल रहा था टाइम, उसमें शुक्र जो था परिवार से प्रॉब्लम कर रहा था, आपकी धनवाड़ी कुटुंब में प्रॉब्लम हो रही थी और आपके पत्नी के स्वास्थ्य में दिक्कत हो रहा था। अगर आप पार्टनरशिप में कोई बिजनेस कर रहे थे तो उसमें प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। लेकिन अब शुक्र का यानी कल जो राशि परिवर्तन होगा वो भाग्य स्थान पे चला जाएगा। इसका मतलब क्या है कि पार्टनरशिप भाग्य स्थान से, यानी अगर आप पार्टनरशिप के लिए बात करना चाहते हैं तो पार्टनरशिप का स्वामी खुद भाग्य में पहुंच गया है। अगर आप अनमैरिड हैं तो आपका लक इस समय शादी के लिए भी अनुकूल रहेगा। अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो शादी के भी योग यहाँ से बनेंगे। और दूसरी चीज़, जो भाग्य स्थान पे चला गया तो पिता से काफ़ी अच्छा रिलेशन यहाँ पर डेवलप करेगा। और हालांकि देखिए शुक्र जो है वो बृहस्पति के घर में प्रवेश कर रहे हैं, बृहस्पति शुक्र का एंटी, लेकिन है तो दोनों गुरु, तो इसलिए यहाँ पर निगेटिव फल नहीं मिलेगा, यहाँ पर पॉजिटिव फल मिलेगा। पिता का भी आपको सहयोग मिलेगा और साथ में आपके आप अपना टाइम जो होगा वो ट्रैवलिंग करेंगे, क्योंकि ये छोटे मोटे यात्राओं का भी घर होता है, तो अब आप ट्रैवलिंग भी करेंगे कुछ, और इस ट्रैवलिंग में आप अपने परिवार के साथ बड़ी अच्छा टाइम व्यतीत करेंगे। तो मेष लगन वाले जातकों के लिए ओवरऑल शुक्र का जो गोचर हो रहा है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है। अब हम बात करते हैं दूसरे लगन की। अगर मैं बात करता हूँ तो अगर मैं वृष लगन में देखता हूं तो वृष लगन में देखिए दो नंबर यहां पर लिखा हुआ है, तीन चार पाँच छः सात, सात नंबर यहां हो गया, आठ नौ, केवल मैं काम के नंबर लिख रहा हूं, बाकी नंबर नहीं लिख रहा हूं। तो देखिए अगर वृष लगन है तो वृष लगन यानी टॉरस लगन अगर हो गया, टॉरस एसेंडेंट हो गया, तो टॉरस में ऑलरेडी शुक्र जो होता है वो लग्नेश होता है, तो बहुत ही बढ़िया प्लैनेट होता है। लेकिन लग्नेश कहाँ पर पहुंच गया? अभी लग्नेश आपके पार्टनरशिप वाले स्थान पे, दाम्पत्य सुख वाले स्थान पर पहुंचा हुआ था, डेली वेजेस वाले स्थान पे पहुंचा हुआ था, लेकिन अब शुक्र का जो ट्रांजिशन हो रहा है वो सप्तम स्थान से होकर ये अष्टम में चला गया। देखिए निश्चित रूप से जो सप्तम स्थान, अष्टम स्थान पे लग्नेश का जाना शुभ नहीं माना जाता है। तो यहाँ पर आपको मानसिक रूप से कुछ विकार यहाँ पर मिल सकते हैं, टेंशन हो सकता है। और शुक्र जो कि एक सौम्य नैसर्गिक प्लेनेट होता है वो रोग स्थान का भी स्वामी है और उसको ऑब्स्टेकल में ले जाके रख दिया, यानी आप इस समय बीमारियों से भी जूझेंगे। आपका जो भी शुक्र से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं वो निश्चित रूप से यहाँ पर बढ़ेंगी, क्योंकि अष्टम में जाना लग्नेश का अच्छा नहीं माना जाता है। तो ओवरऑल इसकी जो दृष्टि पड़ेगी, इसकी दृष्टि आपके धनवाड़ी कुटुंब वाले स्थान पे जाएगा। तो अष्टम में चला गया यानी धनवाड़ी, यानी आपके परिवार से आपके मतभेद बढ़ सकते हैं और धन हानि का भी यहाँ पर योग बन रहा है, तो और ऑब्स्टेकल भी बढ़ेंगे। तो मैं कुल मिलाकर देखता हूँ तो वृष लगन वाले जातकों के लिए ये बहुत अच्छा नहीं फल देने वाला है इसका ट्रांजिशन। हालांकि मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो ट्रांजिशन का जब प्लैनेट ट्रांजिट करते हैं तो उसको आप सामान्य स्तर पे ही इसको फलादेश को सुनना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे प्लैनेट और भी होंगे भाई। यहाँ पे केवल शुक्र के ट्रांजिशन से हम केवल नहीं बता सकते हैं केवल क्या होगा। हो सकता है बुध यहाँ पर हो, यहाँ पर कोई प्लैनेट किसी का गवर्नमेंट होकर उच्च में जाकर अच्छे जगह पर बैठ गया।
तो ये मिला जुला असर वहाँ पर रहेगा, लेकिन फिर भी जो ट्रांजिशन में जो है 50 परसेंट तो ये अपना फल ऐसे देगा और बाकी जो 50 प्रतिशत है वो अन्य ग्रहों का भी जो संयोग होगा, उनका जो योग होगा, उसके अकॉर्डिंग प्रोडक्ट हमें करना चाहिए। अब हम बात करते हैं मिथुन लगन के जातकों के लिए कैसा होगा शुक्र का ये ट्रांजिशन। तो देखिए मिथुन लगन में यहाँ पर तीन नंबर लिखा हुआ है और अगर मैं देखूँ तो दो और चार, पाँच, छः, सात, सप्तम स्थान यहाँ हो गया, आठ, नौ। तो शुक्र जो है बेसिकली जो मिथुन लगन है उसमें शुक्र को कौन सा स्थान मिला है? एक द्वादश स्थान मिला हुआ है, खर्चे का स्थान मिला हुआ है और पढ़ाई शिक्षा का भी स्थान मिला है। अगर इस कुंडली में शुक्र अगर स्ट्रांग हो जाता है तो विदेश में जाके सेटलमेंट भी करा देता है और अगर अच्छे जगह पे पोजीशन पे बैठा हो तो आपको काफ़ी बेनिफिट देता है। तो यहाँ पर ट्रांजिशन जो था, अभी शुक्र की पोजीशन यहाँ पर थी, अब ये शुक्र अपना राशि परिवर्तन करके यहाँ पर पहुँचने जा रहा है। शुक्र का जो ये परिवर्तन होगा आपके पार्टनरशिप वाले पोजीशन पे जाएगा और यहाँ पर देखिए एक बहुत ज़बरदस्त, जिन लोगों का लव अफेयर चल रहा था और जिनकी शादी नहीं हुई थी उनके लिए बहुत अच्छी यहाँ पर बात होने जा रही है, क्योंकि शुक्र जो है यहाँ पर प्रेम प्रसंग का भी स्थान है और खुद वैवाहिक जीवन पे पहुँच गया, यानी लव मैरिज होने के चांसेस जो है मिथुन लगन वाले जातकों के लिए निश्चित रूप से यहाँ पर होने जा रहा है। तो अगर जिनको, क्योंकि अभी तक थोड़े प्रॉब्लम चल रहे थे, क्योंकि यहाँ पर जो प्रेम का स्थान था, शिक्षा का, संतान का स्थान था, वो सभी रोग में चले गए थे। लेकिन अब इसका जो ट्रांजिशन होगा, यहाँ पर आपको शिक्षा में भी मदद मिलेगी। आपके अगर संतान है तो संतान के भी शादी का योग यहाँ पर बनेगा और दाम्पत्य सुख, जो दाम्पत्य सुख होता है उसमें भी निश्चित रूप से बढ़ोतरी करेगा। अब हम बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए कैसा, कर्क लगन वालों के लिए कैसा होगा इसका ट्रांजिशन। तो आइए हम देखते हैं। यहाँ पे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो जो शुक्र था अभी तक वो शिक्षा के स्थान पर बैठा हुआ था और शिक्षा के स्थान पे बैठा होने के कारण, और देखिए कर्क लगन वाली कुंडली में जो अगर हम कहते हैं गुरु की जो ये शुक्र की जो पोजीशन होती है, दो अच्छे जगह का मालिक हो जाता है, एक तो सुख स्थान का मालिक हो जाता है। तो कर्क लगन वाले जातक का अगर शुक्र अच्छे जगह पर हो, अगर वो नीच का ना हो, उसका नीच भंग नहीं हो रहा है, और तो उस कंडीशन में आपको हीरा ज़रूर शुक्र लगन वाले कर्क लगन वाले जातकों को हीरा या ओपल ज़रूर पहनना चाहिए, क्योंकि ये इसमें एक प्रकार से देखा जाए तो ये आपके सुख स्थान का मालिक है और आपके इनकम का भी मालिक है। तो यहाँ पर अच्छे स्थान का होने के कारण यहाँ पे शुक्र की पोजीशन जो होती है हमेशा इफेक्ट करती है आपके सुख स्थान को, आपके इनकम स्थान को। तो अभी तक तो शिक्षा क्षेत्र में जाकर बहुत अच्छा बन गया था, लेकिन अब शुक्र का जो ट्रांजिशन होगा वो शुक्र रोग स्थान पे जा रहे हैं। हालांकि रोग स्थान पे जाएंगे, यहाँ पर उनका जो मित्र है शनि भी उनके साथ रहेगा। तो शनि का यहाँ पे जो पोजीशन है, शनि के साथ शुक्र की जो युति बनेगी वो बहुत ज़्यादा मैं निगेटिव नहीं मानता हूँ यहाँ पे, लेकिन फिर भी निगेटिव कुछ ना कुछ तो करेगा। आपके माता को रोग में ले जाके रख दिया, यानी माता को रोग में, आ, माता को रोग हो सकता है और माता के अस्पताल पे, क्योंकि अस्पताल का भी स्थान होता है, यानी रोग होगा तो माता अगर अस्पताल में जाएंगी तो उस पर आपका खर्च क्या करेगा, व्यय कराएगा। और साथ में आपके बड़े भाई को भी यहाँ पर रोग दे सकता है। तो इस समय थोड़ा सा वाहन, प्रॉपर्टी और इसमें इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी अच्छा टाइम नहीं है शुक्र के गोचर से। हालांकि मैं आपको बता दूं, कर्क लगन वाले जातकों का जो मंगल का परिवर्तन है वो निश्चित रूप से ही मंगल ही मंगल करने वाला है, तो बहुत विशेष रूप से परेशान होने की जरूरत नहीं है कर्क लगन वाले जातकों के लिए। अब हम बात करते हैं सिंह लगन के जातकों के लिए कैसा होगा शुक्र का राशि परिवर्तन। तो सिंह लगन के लिए यहाँ पे 5 नंबर लिखा होगा। अगर मैं बात करता हूँ तो 2 3 4 5 6 7 8 9। अभी तक शुक्र की जो पोजीशन थी वो आपके सुख स्थान पर थी। और यहाँ पर भी देखिए तो आपके जॉब का, यानी सिंह लगन वाले जितने भी जातक होते हैं उनका जॉब का जो मालिक होता है खुद शुक्र ग्रह होता है, और शुक्र ग्रह खुद ही अपने अपने घर को देख रहा था। तो इस ड्यूरेशन में जॉब में उन्नति होना, जॉब में रिलैक्सेशन महसूस करना, ये सारी चीज़ें हो रही थी। लेकिन अब शुक्र का जो ट्रांजिशन होगा वो अपना राशि परिवर्तन करके इस स्थान पे पहुंच जाएंगे। और जब शुक्र प्रेम प्रसंग और शिक्षा संतान वाले स्थान पे पहुंच जाएंगे तो उस कंडीशन में आपका कर्म क्षेत्र में कुछ अफेयर हो सकता है, थोड़ा सा आपको सावधान रहने की ज़रूरत है यहाँ पे। और यहाँ पर आपके जो छोटे भाई बहन हैं उनकी पढ़ाई अगर किसी कारण से रुकी हुई थी, वो शिक्षा में अच्छा नहीं परफॉर्म कर पा रहे थे, तो छोटे भाई बहनों के लिए निश्चित रूप से ये बढ़िया ट्रांजिशन होने वाला है। और शुक्र का जो ट्रांजिशन होगा यहाँ पे, क्योंकि शिक्षा का स्थान है, तो आपको जॉब में हो सकता है कि आपको थोड़ा शिक्षा भी कराएगा, यानी जैसे कोई ट्रेनिंग, जो कुछ वोकेशनल ट्रेनिंग्स होते हैं उस ट्रेनिंग्स में भी जा सकते हैं लोग। तो कर्म क्षेत्र का मालिक अगर एक त्रिकोण में चला जाता है तो वैसे ही शुभ फल देगा। हाँ, क्योंकि नैसर्गिक रूप से थोड़ा रोमांस वाला प्लैनेट होता है, तो कर्म क्षेत्र में भी आपको रोमांस की अनुभूति होगी। तो सिंह लगन वाले जातकों के लिए ये है। अब हम बात करते हैं कन्या लगन वाले जातकों के लिए इसका ट्रांजिशन कैसा होगा। तो कन्या लगन क्यों बना? क्योंकि यहाँ पे छः नंबर लिखा है और कन्या लगन में ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तो मैं केवल इंपॉर्टेंट नंबर्स लिख रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो सात, यहाँ, यहाँ पे जो दो नंबर लिखा है ये किसका स्थान है? भाग्य का स्थान है। ये किसका स्थान है? आपका संचित धन का, आपके वाणी का, आपके परिवार का। तो ये दोनों स्थान का जो मालिक है का स्थान है, भाग्य का स्थान है। ये किसका स्थान है? आपका संचित धन का, आपके वाणी का, आपके परिवार का। तो ये दोनों स्थान का जो मालिक है वो शुक्र है। और शुक्र अभी आपके पराक्रम स्थान पे बैठा हुआ था, तृतीय भाव में बैठा था, तो पराक्रम आपका निश्चित रूप से बढ़ा चढ़ा होगा, आप समाज में नेम फेम गेन कर रहे होंगे। लेकिन अब ये ट्रांजिशन इसका आपके सुख स्थान पे जा रहा है और वहाँ पर पहले से ही शनि की उपस्थिति है और गुरु जो इसका एंटी प्लैनेट है उस स्थान पे जा रहा है। लेकिन यहाँ पर शनि के साथ रहने के कारण जो शुक्र का जो प्रभाव होगा, क्योंकि दो मित्र आपस में मिल जाएंगे, तो यहाँ पर आपका भाग्य उदय भी यहाँ पर कराएगा। लक से जो काम नहीं बन पा रहे थे अब बनना स्टार्ट होंगे। और यहाँ पर आपकी धन वाणी, यानी आप अपनी वाणी से सुख को कंट्रोल में कर सकते हैं। यानी आपकी वाणी ऐसी होगी, वो राजनीतिक भी हो सकती है, वो सामाजिक भी हो सकती है। आप अपनी वाणी से, यानी और आपका जो परिवार का जो सपोर्ट होगा वो आपको इस पीरियड में बहुत अच्छा मिलने जा रहा है। अब हम बात करते हैं अगर तुला लगन वाले जातकों के लिए, तो तुला लगन में खुद लग्नेश जो है वो शुक्र होता है। तो दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, तो अभी तक जो शुक्र था वो द्वितीय स्थान पे था, यानी लग्नेश को धन के स्थान पे था। तो लग्नेश का धन स्थान पे निश्चित रूप से परिवार में बहुत आप अच्छा टाइम गुजार रहे होंगे इस ड्यूरेशन में। और शुक्र का जो ट्रांजिशन कल होने जा रहा है वो आपके पराक्रम स्थान पे चला जाएगा। तो अब आपका नेम फेम, छोटे भाई बहनों का नेम फेम, ये सब बढ़ने वाला है यहाँ पर। हाँ, थोड़ा सा व्यर्थ का पराक्रम, व्यर्थ की थोड़ी सी भाग दौड़ भी हो सकती है, क्योंकि ये व्यर्थ का भाग दौड़ का भी स्थान होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो कुल मिलाकर शुक्र का जो है आपको नेम फेम कराएगा और आपका क्योंकि ऑब्स्टेकल का भी मालिक यहाँ पर होकर बैठा है और पोजीशन भी इसकी बहुत अच्छे जगह पे नहीं जा रही, तृतीय स्थान को भी अच्छी पोजीशन नहीं मानी जाती कुंडली में, तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर ऑब्स्टेकल ज़रूर देगा, काम बनते बनते रुकेंगे। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो शुक्र का जो ट्रांजिशन है आपका नेम फेम तो यहाँ पर बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। अब वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए कैसा होगा शुक्र का गोचर, तो देखते हैं। तो वृश्चिक लगन वालों के लिए कैसा होगा, तो यहाँ पर सात हो गया, यहाँ पे दो नंबर, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो शुक्र जो था अभी लगन में बैठा था। और देखिए इस कुंडली में जो शुक्र होता है, वृश्चिक लगन की कुंडली में शुक्र अति मारक बनता है, क्योंकि सप्तम स्थान का स्वामी है जो कि मारक कहलाता है और द्वादश स्थान है जो कि मारक बन जाता है। यानी वृश्चिक लगन वाले जातकों को कभी भी हीरा, ओपल ये सब नहीं पहनना चाहिए, अस्त के कंडीशन में पहन सकते हैं, बाकी और कोई कंडीशन एप्लीकेबल नहीं होता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो गलत स्थान का मालिक होकर लगन में बैठ गया था, यानी सारे टेंशन उठाकर आपके सर पे रख दिया था। जितने भी अस्पताल से रिलेटेड खर्च हो रहे थे वो सब उठाकर आपके शरीर पे रख दिया, यानी अस्पतालों पे बहुत ज़्यादा खर्च हुए, ब्लड से इन्फेक्शंस, तो ये सारी चीज़ें वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए हो रहा था। लेकिन अब शुक्र का जो ट्रांजिशन होगा वो अब परिवार के स्थान पे जा रहा है आपके। तो परिवार में जब जाएगा, ये परिवार के स्थान पे जाएगा और वहाँ पर ऑलरेडी शनि है और शनि और शुक्र दोनों मित्र जब साथ में बैठ जाएंगे तो देखिए शनि निश्चित रूप से आपकी आवाज़ में थोड़ी बोल्डनेस लेके आएगा और शुक्र जो है आपको यहाँ पर जो है पत्नी सुख या पति सुख जिस यानी दाम्पत्य सुख जिसको कहते हैं वो यहाँ पर ज़रूर दिलाएगा। आप ट्रैवलिंग भी यहाँ पर कर सकते हैं क्योंकि ये परिवार के साथ ट्रैवलिंग का भी यहाँ पर योग बन रहा है। अब अगर धनु लगन की बात करता हूँ तो धनु लगन में यहाँ पर नौ नंबर लिखा है, तो धनु लगन यहाँ पे नौ नंबर लिखा रहता है। तो अगर मैं देखता हूँ सात नंबर यहाँ पर आएगा और दो नंबर यहाँ आएगा, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो अब तो यहाँ पर एक सम प्लैनेट माना जाता है धनु लगन वाले जातकों के लिए। तो शुक्र का जो अभी गोचर चल रहा था वो शुक्र द्वादश स्थान पे बैठे हुए थे, जहां पर आपको आठ नंबर यहाँ दिख रहा है, ये द्वादश स्थान है। तो यहाँ पर आपके बड़े भाई का ट्रैवलिंग, आपके बड़े भाई से रिलेटेड जो अस्पताल के खर्च हैं, आपको रोग में ले जाना, ये सारी चीज़ें इस ड्यूरेशन में होने की संभावना थी। लेकिन अब शुक्र जो है खुद लगन में पहुंच जाएगा और जब लगन में शुक्र पहुंचेगा तो निश्चित रूप से इनकम के लिए बेटर हो जाएगा। बड़े भाई से संबंध जो होंगे आपके बड़ी मधुर हो जाएंगे। और देखा जाए तो इस पीरियड में छोटी मोटी यात्राएं भी आपको करने को मिलेगा अभी भी। और लग्नेश, क्योंकि रोग स्थान खुद लगन में चला जा रहा है और अपने एंटी प्लेनेट यानी गुरु के साथ गुरु की राशि में जा रहा है, तो इसका ट्रांजिशन रोग के हिसाब से इस समय छोटी मोटी रोग लगी रहेंगी, तो विशेष चिंता वाली बात नहीं है, क्योंकि ये जो राशियों का जो गोचर होता है केवल एक प्लेनेट के आधार पे अगर हम देखते हैं तो बड़ी सामान्य स्तर पे इसको समझना चाहिए, क्योंकि पाँच तारीख से पाँच फरवरी से मंगल का भी राशि परिवर्तन हो रहा है, तो मंगल तो हर राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। तो इस राशि का जो फल है उसको सामान्य आधार पे ही समझना चाहिए। अब हम बात करते हैं अगर मकर लगन है यानी दस नंबर लिखा है तो हम बात करते हैं दो नंबर यहाँ होगा, तीन, चार, पाँच, छः, सात नंबर। और याद रखिए मकर लगन वाले जातकों के लिए दोनों अच्छे स्थान, यानी शिक्षा का स्थान, प्रेम का स्थान, संतान का स्थान, आपका कर्म क्षेत्र, आपके कर्म क्षेत्र का जो स्थान है, ये सब कुछ का स्वामी होकर, इन दोनों अच्छे स्थान का स्वामी होकर खुद लग्नेश का मित्र भी होता है, क्योंकि लग्नेश शनि होता है और यहाँ पे दो और सात दोनों शुक्र है, शुक्र और शनि दोनों बेस्ट फ्रेंड माने जाते हैं, तो अच्छे प्लेनेट हैं। तो अगर मकर लगन आपका है तो निश्चित रूप से आपको यहाँ पर हीरा या ओपल पहनना चाहिए, क्योंकि दोनों अच्छे ग्रह, दोनों अच्छे स्थान के मालिक हैं। लेकिन बस देखना पड़ेगा आपकी कुंडली में कहीं वो गलत स्थान पे तो नहीं चला गया, क्योंकि गलत स्थान पे चला गया हो या नीच का चल, नीच का होकर बैठ गया हो तो फिर नीचता बढ़ा देगा। उस कंडीशन में बहुत सारी चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं, जैसे नीच भंग हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो उसके बाद ही हम रत्न का निर्धारण कर पाते हैं। तो यहाँ पर मकर लगन वाली कुंडली में अभी तक जो राशि जो थी शुक्र एकादश स्थान पे था, तो निश्चित रूप से शिक्षा में और यहाँ पे प्रेम प्रसंग भी काफ़ी बढ़ाया होगा, शिक्षा में भी बहुत ज़्यादा उन्नति दिया होगा, और कर्म क्षेत्र यानी जॉब में भी, क्योंकि जॉब का स्वामी खुद इनकम में बैठ गया तो प्रमोशन के भी चांसेस यहाँ पर बने हुए थे। लेकिन अब शुक्र जो है वो द्वादश स्थान पे जा रहा है। देखिए छः आठ बारह में अगर प्लेनेट जाता है तो वैसे ही निगेटिव बन जाता है, सिवाय वो आपका आ, मतलब क्योंकि नैसर्गिक रूप से शुभ प्लेनेट है, तो नैसर्गिक रूप से जो शुभ प्लेनेट होते हैं उनका जो ट्रांजिशन होता है द्वादश स्थान पे अच्छा नहीं माना जाता है, छठवें स्थान पे अच्छा नहीं माना जाता, आठवें स्थान पे अच्छा नहीं माना जाता है। तो जो शुक्र है यहाँ पे द्वादश स्थान पे जैसे ही जाएगा, यहाँ पर कर्म क्षेत्र यानी आप जॉब यानी लेके आपको ट्रैवलिंग करना पड़ेगा, यानी अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको काम के आपके ट्रांसफ़र होने का योग बनाएगा। जॉब में हो सकता है आपको कहीं ट्रेनिंग में जाना पड़े बाहर, क्योंकि यहाँ पे शिक्षा भी है तो वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए भी आपको बाहर ले जा सकता है। और साथ में अगर आप का आपकी अभी शादी नहीं हुई है, आपके प्रेम प्रसंग चल रहे हैं, तो आप हो सकता है लवर के साथ कहीं अपने घूमने के लिए आप निकल सकते हैं। ये सारे का ये जो सारे समय होंगे वो शुक्र के ट्रांजिशन में होंगे। तो ओवरऑल मैं देखता हूँ तो ये काफ़ी अच्छा टाइम रहने वाला है शुक्र का। हाँ, खर्चा ज़रूर यहाँ पर बढ़ाएगा क्योंकि खर्च में जा रहा है। अब हम बात करते हैं कुंभ लगन वाले जातकों के लिए कैसा होगा इसका गोचर। तो कुंभ लगन में देखा जाए तो यहाँ पे 11 नंबर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपका दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यहाँ पर दो नंबर सुख स्थान और यहाँ पर भाग्य स्थान। देखिए यहाँ पर भी जो है मैं रिकमेंड यही करता हूँ कि अगर आपकी लगन जो है कुंभ लगन है तो आपको हीरा या ओपल या अमेरिकन डायमंड जो भी आप कंफर्टेबल हैं उसको आपको धारण करना चाहिए। बस कंडीशन है कि नीच का ना हो और उसका नीच भंग अगर नहीं हो रहा है तब तो निश्चित रूप से आपको नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि सुख भाव में फिर कमी कर देगा। जो प्लेनेट स्ट्रांग होता है उसी का केवल रत्न धारण करना चाहिए। अस्त अवस्था में किसी का भी आप रत्न धारण कर सकते हैं, हाँ, लेकिन रोग का स्वामी होकर अस्त है तो अगर आपने उस कंडीशन में प्लान आपने रत्न धारण कर लिया तो रोग को बढ़ाना शुरू कर देगा। तो काफ़ी चीज़ें कैलकुलेट करके ही फिर रत्न को हम लोग सजेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों अच्छे प्लैनेट, दोनों अच्छे जगह का स्वामी है और अभी तक इसका जो गोचर था वो आपके कर्म क्षेत्र में चल रहा था और कर्म क्षेत्र के कारण यानी भाग्य से कर्म क्षेत्र यानी जॉब का लगना, भाग्य से माता पिता, माता के साथ बड़ी अच्छे रिलेशंस, भूमि, वाहन, मकान, प्रॉपर्टी, इन सब में काफ़ी अच्छा ये काम कर रहा था। लेकिन अब इसका जो ट्रांजिशन है वो इनकम में चला गया। तो अभी भी प्रमोशन यानी इनकम अभी भी बढ़ाएगा, अभी भी आपका जो भूमि, वाहन, मकान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं निश्चित रूप से करना चाहिए आपको, और छोटी मोटी ट्रैवलिंग कराएगा। पिता का इस समय आपको बहुत ज़्यादा सहयोग मिलेगा और यहाँ पर प्रेम प्रसंग भी आपके बढ़े रहेंगे। आपके शिक्षा में आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी और आप की जो शिक्षा है, जो स्टूडेंट है उनकी शिक्षा जो रुकी हुई है वो अब जाकर टाइम जो है, क्योंकि इस स्थान में भी शुक्र ने अच्छा फल दिया, यहाँ पर भी शुक्र का फल अच्छा होगा। अब हम अंतिम राशि की बात करते हैं, पाइसेस की, यानी मीन राशि, यानी मीन लगन वाले जातक पर यह कैसा प्रभाव देगा। तो मीन लगन में यहाँ बारह नंबर लिखा होगा, तो दो नंबर यहाँ पहुंचा, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो देखिए मीन लगन में जो है दोनों ही गलत घर मिले हैं। तो मीन लगन वाले जातक को वैसे भी हीरा, ओपल ये सब नहीं पहनना चाहिए, तो क्योंकि व्यर्थ की मेहनत का स्थान हो गया, आपके पराक्रम का स्थान हो गया और आयु, मृत्यु, ऑब्स्टेकल्स ये सभी का स्थान का स्वामी था। तो अभी तक ये भाग्य में था, तो भाग्य से और खुद अपने घर को देख रहा था। तो जब भी कोई प्लेनेट अपने घर को देखता है तो उसकी वृद्धि कर, कर देता है। तो यहाँ पर शुक्र का की दृष्टि जो यहाँ पर घर पे पड़ रही थी वो निश्चित रूप से शुक्र ने क्या किया, यहाँ पर आपके नेम फेम को बढ़ाया, आपके ऑब्स्टेकल को भी कम किया, भाग्य में चला गया, थोड़ी ट्रैवलिंग कराया। लेकिन अब ये कर्म क्षेत्र में पहुंचने जा रहा है। तो कर्म क्षेत्र में पहुंचेंगे यानी आपका यहाँ पर शनि ऑलरेडी यहाँ पर बैठे हुए हैं, तो शनि शुक्र के मित्र होते हैं। शनि और शुक्र का जो कंजुगेशन होता है वो निश्चित रूप से अच्छा फल देगा यहाँ पर कर्म क्षेत्र पे। आपके छोटे भाई बहनों का जो है प्रमोशन होने के चांसेस हैं। आपके खुद के प्रमोशन होने के चांसेस रहेंगे यहाँ पे। और अगर देखा जाए तो जो बहुत सारे काम पहले से रुके हुए थे वो सभी अब जाकर कंप्लीट होने लगेंगे। तो देखिए, जो राशियों का परिवर्तन होता है, मैं फिर से बता दूं, ये सामान्य आधार पे इसको समझना चाहिए। और क्योंकि बाकी भी जो प्लैनेट होते हैं उनका जो चेंजिंग होता है, उनका जो डिग्री वाइज कैपेबिलिटी चेंज होती है, बहुत चीज़ों पर डिपेंड करता है राशिफल जो होता है। तो इसीलिए राशिफल जो होता है उसको भी देखना चाहिए। और ये जब ट्रांजिट करेगा 50% तो अपना ये असर दिखाई देगा, और जो राशिफल होगा उसमें आपको पता चल जाएगा कि कैसे कैसे अन्य प्लेनेट भी उस पर प्रभाव डाल रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये शुक्र का जो गोचर है वो निश्चित रूप से सभी के लिए अच्छा हो। मैं हूँ astrologer KM सिन्हा। ओम नमः शिवाय।